Hello student, welcome to Ashish classes PCM PCB। बच्चों आज हम लोग Class-10th Science में पढ़ेंगे pyq क्वेश्चन, जो कि बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये क्वेश्चन, इसमें सिर्फ हम एक क्वेश्चन ये पढ़ने जा रहे हैं। ये क्वेश्चन बहुत बार, मतलब हर साल आपके एग्जाम में Class-10th Science में रिपीट होता है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप नोट कर लीजिएगा और बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलते हैं बच्चों, हम क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन हमें दिया गया है describe about various type of biological method to control human population. ठीक है, यानी ह्यूमन पॉपुलेशन को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो बच्चों ह्यूमन पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए कई सारे मेथड आते हैं, जिसमें से पहला, बेसिकली हम थ्री मेथड की बात करेंगे। तो सबसे पहला मेथड आ जाता है बैरियर मेथड। ठीक है बच्चों, बैरियर मेथड की अगर हम बात करेंगे, यहाँ पर अगर हम बैरियर मेथड की बात करेंगे तो in this method certain barrier are use which prevent meeting of sperm and ovum and therefore fertilization does not occur. Barrier method में क्या होता है कि कुछ सर्टेन बैरियर होते हैं बच्चों, ठीक है, कुछ ऐसे बैरियर होते हैं जो स्पर्म और ओवम को मिलने से रोकते हैं। ठीक है, prevent to meeting of sperm and ovum, यानी स्पर्म और ओवम के मिलने को रोकते हैं। तो वो जितने भी हमारे मेथड होंगे वो सब बैरियर मेथड होते हैं। बैरियर मेथड में कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं जिनके द्वारा हम पॉपुलेशन कंट्रोल कर सकते हैं? तो सम ऑफ बैरियर मेथड बच्चों, जिसमें से एक आ जाता है हमारा कंडोम, डायाफ्राम और सर्विकल कैप। इन ये तीनों चीज़ें जो दी गई हैं ये हमारे बैरियर, ये बैरियर मेथड होती हैं। ठीक है, तो बैरियर मेथड का यूज़ करके पॉपुलेशन कंट्रोल की जा सकती है। ठीक है, उसके बाद हम बात करेंगे केमिकल मेथड की। बच्चों बात करेंगे तो केमिकल मेथड में अगर हम बात करें तो केमिकल मेथड होता क्या है? तो chemical method in include the use of drugs. Chemical method का मतलब होते हैं कुछ ऐसी ड्रग्स ली जाती हैं जिससे क्या हो कि प्रेगनेंसी ना हो। ठीक है, तो कुछ ऐसे chemical method include the use of drug, these are use by the female, है ना, ये ड्रग्स फीमेल के द्वारा लिए जाते हैं। And these method include oral pills and vaginal pills. तो केमिकल मेथड्स जो बैरियर मेथड होता है इसमें कुछ पिल्स आती हैं जो कि ओरल ली जाती हैं और वजाइनल। ओरल पिल की बात करेंगे बच्चों तो यहाँ पर अगर हम ओरल पिल की बात करें तो sir, contain certain hormones which prevent ovulation. तो जैसे, अ, कोई फीमेल है और वो अगर पॉपुलेशन कंट्रोल करना चाहती है, मतलब वो बच्चे नहीं चाहती कि उसको बच्चे हों, तो फिर वो क्या करती है, ओरल पिल्स लेती है। अब ओरल पिल्स में होता क्या है बच्चों, देखो ओरल पिल्स में, ओरल पिल्स लेने से फीमेल्स के अंदर कुछ हार्मोन्स, सर्टेन हार्मोन्स एक्टिवेट हो जाते हैं जो कि ओवुलेशन को प्रिवेंट करते हैं, यानी ओवुलेशन को नहीं होने देते हैं। उसके बाद बात करेंगे हम लोग वजाइनल पिल्स की। तो this pills are inserted into vagina, ठीक है, तो this pills are inserted into Vagina where they kill sperm, ठीक है। तो देखो वजाइनल पिल का मतलब क्या होता है, कुछ ऐसी पिल्स आती हैं, ऐसी टैबलेट्स आती हैं जिनको फीमेल के थ्रू वजाइना में रख लिया जाता है और जब सेक्सुअल रिलेशन होता है, क्वाइटस होता है, तो उस कंडीशन में जो मेल के स्पर्म जाते हैं फीमेल की वजाइना के अंदर, वो पिल्स इन स्पर्म को डेड करती है, जिससे फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाता और पॉपुलेशन कंट्रोल होने का एक ये भी केमिकली मेथड यूज़ किया जाता है, ठीक है। आगे बात करें, आगे थर्ड मेथड आ जाता है बच्चों सर्जिकल मेथड। अच्छा, सर्जिकल मेथड में एक आ जाता है वैसेक्टोमी जो कि मेल में होता है और ट्यूबेक्टोमी जो फीमेल में होता है। वैसेक्टोमी में बेसिकली होता है क्या बच्चों, in males a small portion of vas deferens. इसमें क्या होता है कि जो मेल्स का एक स्मॉल पोर्शन होता है वैस डिफरेंस का, is surgically removed off and cut in tight properly. इसमें क्या करता है, जो वैस डिफरेंस होता है उसको काट करके बीच से काट दिया जाता है और दोनों टाइटली प्रॉपरली टाइट करके बांध दिया जाता है, ठीक है, जिससे क्या होता है कि स्पर्म आगे नहीं हो पाते और ये मेथड परमानेंट मेथड हो जाता है। इसके बाद कोई, अ, मेल से स्पर्म बाहर पेनिस के थ्रू नहीं आते हैं, तो इस मेथड के थ्रू भी हम पॉपुलेशन कंट्रोल कर सकते हैं। ट्यूबेक्टोमी में क्या होता है, इन फीमेल, ट्यूबेक्टोमी की बात करते हैं तो ये फीमेल में होता है और a small portion of fallopian tube, इसमें क्या करते हैं, इस फैलोपियन ट्यूब का जो स्मॉल पोर्शन होता है उसको सर्जिकली रिमूव्ड कर देते हैं, जिससे जो ओवम होते हैं वो बाहर की ओर नहीं आ पाते और ये एक परमानेंट इलाज है ओवल्यूशन ना होने का, ठीक है। आगे समझ।